हाय दोस्तों, इससे पहले हम दो ऑर्डर का बना के दिखाए थे जो प्रारंभिक संक्रिया के माध्यम से कैसे दो ऑर्डर का रहेगा तो उसका inverse ज्ञात करेंगे। अब जो क्वेश्चन दिया है इसमें ये है थ्री बाय थ्री, मतलब तीन ही ऑर्डर का है। तो तीन ऑर्डर का है तो इसमें भी आई लेंगे, यूनिट मैट्रिक्स लेंगे थ्री बाय थ्री, तीन ऑर्डर का। जैसे टू ऑर्डर का क्वेश्चन रहेगा तो आई लेंगे, उसमें भी टू ऑर्डर का। जितना ऑर्डर का दिया हुआ रहेगा मैट्रिक्स उतना ऑर्डर का आई लेना है, यूनिट मैट्रिक्स लेना है। तो देखिए दोस्तों इसको कैसे सॉल्व करेंगे। एक क्वेश्चन बनाने के बाद सारा सॉल्व होता है, लेकिन थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ेगा। और इस सवाल को जब डिटर्मिनेंट पढ़ेंगे तो डिटर्मिनेंट में भी दूसरे माध्यम से है पढ़ने के लिए, वहाँ फॉर्मूला होता है A inverse is equal to adjoint A by determinant A. लेकिन अगर क्वेश्चन में दे देगा प्रारंभिक संक्रिया, अगर क्वेश्चन में प्रारंभिक संक्रिया दे देता है तो हम लोग डिटर्मिनेंट के माध्यम से ज्ञात नहीं करेंगे। अगर प्रारंभिक संक्रिया नहीं देता है तो हम लोग डिटर्मिनेंट के माध्यम से ज्ञात करेंगे। लेकिन यहाँ तो डाल दिया है प्रारंभिक संक्रिया। तो देखिए दोस्तों कैसे क्वेश्चन बनता है। और इस चैप्टर में आपका दो ऑर्डर है और तीन ऑर्डर है। तो देखिए इसको हम बनाते हैं, सॉल्यूशन सीखिए मेरे साथ आप लोग भी। अगर प्रॉब्लम होगा तो फिर कमेंट कीजिएगा, अगले वीडियो में बना के हम दे देंगे। जो दिया हुआ है मैट्रिक्स उसको सबसे पहले लिखना है, चूँकि ए is equal to जो दिया हुआ है उसको लिख देना है। Zero one two one two three three one one, ये आपका दोस्तों मैट्रिक्स है और इसको हमने लिख दिया। अभी बोले थे अगर रो से चलना है तो आई इंटू ए लेंगे और कॉलम से चलना है तो ए इंटू आई लेंगे। तो हम रो से ही बनाते हैं। एज, एज होता है जैसा कि, ए is equal to आप लिख सकते हैं आई इंटू ए। जो किसी भी मैट्रिक्स में यूनिट मैट्रिक्स से जब मल्टीप्लाई करते हैं तो वो मैट्रिक्स के इक्वल होता है, इसलिए A is equal to I into A लिखें, इसका मतलब ये रो से ही बनाना है। अब इधर दोस्तों ए का वैल्यू देना है, जो यहाँ है वो दीजिए। बहुत सिंपल है लेकिन थोड़ा ध्यान से, zero one two one two three three one one, ये मैट्रिक्स है आपका। और इतना ही ऑर्डर का यूनिट मैट्रिक्स लेना है, one zero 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 one zero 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 one. बोले थे यूनिट मैट्रिक्स का मतलब diagonal element one, otherwise zero into A देना है यहाँ पर। ए यहाँ कुछ नहीं करना है, इसको ए रखना है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ बोले हैं लेफ्ट साइड में ये चीज़ लाना है आपको, यूनिट मैट्रिक्स लाना है, अर्थात one zero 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 one zero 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 one. तो यहाँ वन लाना है तो क्या करते हैं, ये आर वन है, ये are to है, तो are to को अगर हम आर वन के स्थान पर लिख देंगे तो ये तो यहाँ चला आएगा और ये यहाँ आ जाएगा। तो हम लिखते हैं यूजिंग, अप्लाइंग भी दे सकते हैं, यूजिंग भी दे सकते हैं। अप्लाइंग, अप्लाइंग लागू कर रहे हैं, अप्लाइंग R two tends to R one और R one tends to R two, इसका मतलब वो are to को लिखेंगे आर वन की जगह पर और आर वन को लिखेंगे are to की जगह पर, अर्थात दूसरी पंक्ति को फर्स्ट पंक्ति और फर्स्ट रो को सेकेंड रो के प्लेस पर हम लोग रखेंगे। ये दूसरी पंक्ति है, यहाँ जाएगा one two three zero one two, इसको कुछ नहीं करना है, जो अप्लाइंग कीजिएगा उसके अनुसार से आपको चलना है। अब आगे बढ़ेंगे, जैसे आप एल एच एस में किए हैं उसी तरह इधर भी करना है। तो इसको वहाँ लिखेंगे, सेकेंड रो को फर्स्ट रो के स्थान पर zero one zero one zero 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 one. अब देखिए यहाँ वन आ गया, यहाँ ज़ीरो लाना है, यहाँ ज़ीरो लाना है, तो यहाँ ज़ीरो लाएंगे, इस are to पे दो से मल्टीप्लाई करके अगर माइनस कर देंगे तो यहाँ ज़ीरो आ जाएगा। अप्लाइंग, ध्यान रहे हमेशा यूनिट मैट्रिक्स यहाँ पुराना है। Applying R one tends to R one minus two R two, R two में दो से मल्टीप्लाई किए और आर वन में से माइनस करेंगे और आर वन के स्थान पर लिखेंगे। तो दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू इंटू जीरो जीरो होगा और वन में से मल्टीप्लाई माइनस करेंगे तो वन रहेगा। दो से मल्टीप्लाई तो two, two minus two zero, two से मल्टीप्लाई करेंगे तो two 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 into two four, three में से फोर जाएगा माइनस वन। इसको कुछ नहीं करना है, वैसे लिख देना है zero one two three one one. आगे बढ़ेंगे, जो काम इधर किए हैं वही काम इधर भी करना है आपको। इसमें दो से मल्टीप्लाई करेंगे टू होगा और इसमें से माइनस करेंगे तो माइनस टू हो जाएगा। इसमें दो से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो ही रहेगा अर्थात वन, फिर दो से मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो ही रहेगा, जीरो माइनस ज़ीरो ज़ीरो ही होगा। इसको वैसे लिखना है one zero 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 one. जो आप एल एच एस में करेंगे वही आर एच एस में भी करना पड़ेगा, ऐसा नहीं जो एल एच एस में करके आर एच एस को छोड़ दीजिएगा फिर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, आंसर नहीं आएगा। अब यहाँ वन आ गया, ज़ीरो आ गया और यहाँ आपको ज़ीरो लाना है। क्या लाना है? ज़ीरो लाना है। तो ज़ीरो लाएंगे तो अब अगर आप आर आर थ्री को इसमें ऐड करते हैं तो यहाँ तो ज़ीरो आ जाएगा, लेकिन यहाँ वन आ जाएगा, यहाँ फोर, एक के चक्कर में दो गड़बड़ाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। One zero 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 one zero, यहाँ ज़ीरो लाना है, फिर यहाँ ज़ीरो लाना है, यहाँ ज़ीरो लाना है और यहाँ वन लाना है। तो यहाँ ज़ीरो ले आते हैं पहले, क्योंकि अगर आप यहाँ ज़ीरो लाते हैं तो ये दो एलिमेंट गड़बड़ा जाएगा। अगर आप यहाँ ज़ीरो लाते हैं तो इसमें तीन से मल्टीप्लाई करके यहाँ ज़ीरो ले आएंगे, इसमें तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ही रहेगा। चलिए कीजिए, किसी भी तरह से इधर आपको यूनिट मैट्रिक्स लाना है, किसी भी तरह से।
अप्लाइंग ये आर थ्री है तो लिखेंगे R three tends to R three या minus three R one. R one में थ्री से मल्टीप्लाई किए और आर थ्री में से माइनस किए और लिखेंगे आर थ्री मतलब थर्ड रो में। इसको वैसे लिख देना है one zero minus one zero one two. अब थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री, इसमें से माइनस होगा तो ज़ीरो। थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो और वन में से जाएगा तो ये वन ही रहेगा, माइनस थ्री हो जाएगा। थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे क्या होगा, माइनस थ्री। अब इसमें से माइनस करना है तो वन में से माइनस थ्री को माइनस करेंगे, one minus minus three is equal to four हो जाएगा। जो प्रोसेस यहाँ की है वही प्रोसेस इधर भी करना है आपको, minus two one zero one zero zero. अब आइए इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करना है तो थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस सिक्स, इसमें से माइनस करेंगे zero minus minus six two six हो जाएगा यहाँ पर। और यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री होगा और जीरो में से माइनस जाएगा तो माइनस थ्री और वन ही रहेगा ये इंटू ए। अब देखिए वन ज़ीरो ज़ीरो लाना है यहाँ पर, ज़ीरो वन यहाँ ज़ीरो लाना है, ज़ीरो यहाँ ज़ीरो यहाँ वन लाना है। तो यहाँ ज़ीरो आसानी से ले आएंगे दोस्तों क्योंकि ये आर थ्री है और ये are to है। आर थ्री में से अगर हम are to को माइनस कर देते हैं तो ये ज़ीरो आ जाएगा। Applying R three tends to R three minus R two. R three में से are to को माइनस किए, मतलब तीसरी पंक्ति में से दूसरी पंक्ति को माइनस किए और तीसरी पंक्ति में लिख रहे हैं। देखिए दोस्तों क्या होता है। आर वन को कुछ नहीं करना है, इसको ज्यों का त्यों लिख देना है। ज़ीरो है, ये are to को भी कुछ नहीं करना है। अब चलिए आर थ्री जो है आपका वो है ज़ीरो वन फोर। यहाँ देखिए दोस्तों आर थ्री है ज़ीरो वन फोर, तो इसमें से इसको जब माइनस करेंगे तो ज़ीरो में से ज़ीरो माइनस होगा तो ज़ीरो ही होगा, वन में से वन जाएगा तो ये ज़ीरो आ जाएगा, फोर में से टू जाएगा तो टू आ जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे हम zero zero two, zero zero two, इसके माध्यम से zero zero two, zero zero two. अब जो प्रोसेस इधर किए हैं वही प्रोसेस इधर भी करना है। तो ये दोनों को तो हम हूबहू लिख देंगे आर वन are to को, लेकिन आर थ्री में लिखना पड़ेगा। छः में से एक चला जाएगा तो पाँच होगा, माइनस तीन में से जीरो जाएगा माइनस तीन होगा, एक में से जीरो जाएगा तो एक होगा। इसको लिखेंगे पाँच माइनस तीन और एक, उसको ऊपर में सेम रखेंगे।
Minus two one zero one zero zero, यहाँ छः में से एक चला जाएगा, पाँच बचेगा और माइनस थ्री और फिर वन। देखिए दोस्तों, यहाँ one zero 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 one zero zero zero, यहाँ वन लाना है, वन आसानी से आएगा। अगर हम आर थ्री में दो से डिवाइड कर देंगे तो ये वन आ जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे applying R three tends to one by two R three, इसका मतलब हुआ आर थ्री में दो से डिवाइड किए हैं और आर थ्री के स्थान पर लिख रहे हैं। तो आर वन को तो कुछ नहीं करना है, वैसे लिख दीजिए। जीरो में दो से डिवाइड करेंगे जीरो, जीरो ही होगा, दो में दो से डिवाइड करेंगे वन। देखिए दोस्तों थर्ड थर्ड ग्रुप बड़ा आ गया है जीरो जीरो वन। अब इसको भी वैसे लिखना है। यहाँ फाइव में दो से डिवाइड करेंगे five by two, minus three में दो से डिवाइड करेंगे minus three by two, one by two. अब देखिए दोस्तों वन ज़ीरो यहाँ ज़ीरो लाना है, ज़ीरो वन यहाँ ज़ीरो लाना। अब आसानी से अगर इसको हम आर थ्री को आर वन में ऐड कर देंगे तो one minus one plus one ये तो ज़ीरो हो जाएगा। चलिए अप्लाइंग इसी तरह से आपको बनाना है, बहुत सिंपल है। एक सवाल अगर सॉल्व कर लीजिएगा सारा बन जाएगा। R one tends to R one plus R three, तो आर वन में वन में जीरो को ऐड करेंगे वन, जीरो में जीरो को ऐड करेंगे जीरो, माइनस वन में वन को ऐड करेंगे जीरो, जीरो वन टू, इसको कुछ नहीं करना है, जीरो जीरो वन। चलिए इधर भी वही काम करना है, आर वन में आर थ्री को ऐड करना है तो माइनस टू में फाइव बाई टू को ऐड करेंगे दोस्तों। देखिए minus two plus five by two तो minus four plus five one by two आएगा, तो यहाँ लिखेंगे वन बाई टू। वन में माइनस थ्री बाई टू को ऐड करना है, माइनस थ्री बाई टू को, तो ये हो जाएगा माइनस वन बाई टू। इस तरह से सॉल्व करके लिखते जाएंगे, minus one by two, zero में वन बाई टू को ऐड करेंगे तो वन बाई टू ही होगा। इसको कुछ नहीं करना है, वैसे लिखिए, यहाँ भी उसको लिख दीजिए वैसे five by two minus three by two और वन बाय टू। ठीक है, अब देखिए दो रो स्पष्ट हो गया है, one zero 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 one, यहाँ ज़ीरो लाना है। अब आप खुद दिमाग लगा सकते हैं, यहाँ ज़ीरो लाने के लिए इसमें दो से मल्टीप्लाई करके इसमें माइनस कर देंगे, अर्थात आर थ्री में दो से मल्टीप्लाई करके are to में माइनस करेंगे। अप्लाइंग लास्ट है ये अप्लाइंग, उसके बाद आपका हो जाएगा R two tends to R two minus two R three. R three में दो से मल्टीप्लाई किए और are to में से माइनस कर दिए, क्योंकि दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ ज़ीरो आ जाएगा, टू माइनस टू ज़ीरो, इसलिए। चलिए आर वन को वैसे लिखिए वन ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ ज़ीरो वन, दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू माइनस टू ज़ीरो, इसको हूबहू वही देखिए।
आर वन को वैसे लिख देना है, one by two minus one by two one. अब चलिए इसमें आर थ्री में दो से मल्टीप्लाई करना है, तो दो से जब मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये टू टू कैंसिल हो जाएगा, फाइव बचेगा, और एक में से पाँच को जब माइनस कीजिएगा, क्योंकि are to में से माइनस करना है तो एक में से पाँच को माइनस कीजिएगा तो माइनस फोर हो जाएगा। यहाँ दो से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो टू टू कैंसिल होगा, माइनस थ्री, और जीरो में से जब माइनस थ्री को माइनस कीजिएगा तो ये प्लस थ्री हो जाएगा। और यहाँ दो से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो टू टू कैंसिल, और जीरो में से वन को जब माइनस कीजिएगा तो माइनस वन, और इसको वैसे लिख दीजिए five by two minus three by two और वन बाई टू। अब देखिए दोस्तों, यहाँ ये स्पष्ट हो गया आपका यूनिट मैट्रिक्स आ गया, तो यहाँ लिखेंगे I is equal to, इसको पढ़िए ये बी है तो बी इंटू ए। जैसे ही I is equal to B होता है, इसलिए A inverse is equal to B पढ़ाए हैं, थ्योरम दिए हैं, तो बी का वैल्यू यही है one by two minus one by two one by two minus four three minus one five by two minus three by two और वन बाय टू। ये हो गया दोस्तों आपका आंसर, ये तीन ऑर्डर का है। इसी तरह से तीन ऑर्डर का क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। तो तीन चार क्वेश्चन एक्सरसाइज में दिया है, हम उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन आप लोगों से अब बन जाएगा। एक क्वेश्चन और है इसमें, उसको हम लोग देख लेंगे। इसी का है एग्जाम्पल 25। ये क्वेश्चन कह रहा है यदि P is equal to आव्यूह है P, ये है ten minus two minus five one है, तो P inverse ज्ञात कीजिए। उससे पहले A था तो A inverse P दिया हुआ है तो P inverse ज्ञात कीजिए, लेकिन एक शर्त दे दिया है, यदि इसका अस्तित्व है, यदि इसका अस्तित्व है, करा यदि इसका अस्तित्व है तो inverse ज्ञात करना है। एक बात ध्यान दीजिएगा, जब इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो किसी रो या किसी कॉलम का टोटल एलिमेंट अगर जीरो हो जाता है तो याद रखिएगा उसका inverse ज्ञात करना संभव नहीं है। फिर से सुन लीजिए, अगर कहेगा अस्तित्व है तो याद रखिएगा किसी मैट्रिक्स के ऑपरेशन करने के बाद रो या कॉलम का टोटल एलिमेंट ही जीरो हो जाता है तो उस स्थिति में inverse ज्ञात करना संभव नहीं है, तब लिखेंगे हम लोग inverse का अस्तित्व नहीं है। इसे देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन सॉल्यूशन, जो दिया हुआ है लिखेंगे हम लोग गिवन, गिवन मतलब दिया गया, A is equal to ten minus two minus five one, ये क्वेश्चन है आपका। अगर आप रो से चलिएगा तो as A is equal to I into A, A का वैल्यू देना है ten minus two minus five one. अब आई यूनिट मैट्रिक्स है तो वन ज़ीरो ज़ीरो वन, जितना ऑर्डर का रहेगा ए उतना ऑर्डर का लेके चलना है। चलिए अब यहाँ यूनिट मैट्रिक्स ये चीज़ यहाँ लाना है, अर्थात यहाँ वन, यहाँ ज़ीरो, यहाँ ज़ीरो, यहाँ वन। अगर आप यहाँ ज़ीरो लाते हैं तो इसमें दो से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड कीजिएगा तब तो ज़ीरो होगा। चलिए कीजिए applying R one tends to R one plus two R two, इसका मतलब are to में दो से मल्टीप्लाई करके आर वन में ऐड कर रहे हैं और आर वन के स्थान पर लिख रहे हैं। Are to में दो से मल्टीप्लाई करके आर वन में ऐड किए और आर वन के स्थान पर लिखे। चलिए दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टेन इसमें ऐड करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, टू होगा और इसमें ऐड करेंगे तो ये भी ज़ीरो, इसको कुछ नहीं करना है, इसे लिख देना है। यहाँ भी चलिए are to में दो से मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो और ये वन ही होगा, दो से मल्टीप्लाई करेंगे टू और ज़ीरो में टू को ऐड करेंगे तो टू, ज़ीरो, वन और ये। क्या देखें दोस्तों, यहाँ पर स्पष्ट हो गया जो यहाँ आर वन फर्स्ट रो का टोटल एलिमेंट क्या है, ज़ीरो है। जैसे ही ज़ीरो होगा या तो रो या कॉलम का टोटल एलिमेंट, तो उस स्थिति में inverse ज्ञात करना संभव नहीं है। हम लिखेंगे यहाँ आर वन का total element, total element zero है, ज़ीरो है, अतः पी inverse का अस्तित्व, पी inverse का अस्तित्व नहीं होगा। ये क्वेश्चन बन गया दोस्तों आपका। इसमें ए inverse नहीं निकलेगा पी inverse, क्योंकि टोटल एलिमेंट ज़ीरो हो गया। तो हम उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन, ये एक्सरसाइज आप लोगों से बनेगा, आप लोग बनाइएगा। जो भी प्रॉब्लम होगा तो आप कमेंट में सवाल नंबर या क्वेश्चन नंबर आप डाल दीजिएगा, फिर उसको हम सॉल्व करके फिर जो है वो फिर वीडियो बना के डाल देंगे। तो उम्मीद करते हैं आप देख, देख के समझिएगा, प्रयास कीजिएगा, अच्छा से बनाएं। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।